Hello students, this is Ravish Kumar Mishra and I am back again. आज जो मैं आपके लिए टॉपिक लेके आया हूँ वो है how to crack IITJEE in one attempt. बहुत बच्चों ने प्री, जो पुराना हमने अभी वीडियोस लेक्चर्स जो हमने अपलोड किए हैं, काफ़ी बच्चों ने मेल किया है, I really appreciate. और प्लीज़ आप इस चैनल को ऐसे ही सब्सक्राइब करते रहिए। सो let us start, क्योंकि इस, जैसे पिछले वीडियो में हमने नीट कैसे, नीट की तैयारी कैसे करें, how to prepare for NEET examination 2017 देखा था। आज मैं एक स्लाइड लेके आया हूं जिसमें हम ये देखते हैं कि how to crack IITJEE in one attempt. Okay, so let's start. So here we go. What is our first step? Our first step is to know the IIT JEE pattern. अगर आपको कोई भी एग्जाम की तैयारी करनी, not only IIT की बात नहीं कर रहा मैं, किसी भी एग्जाम को अगर आप बात करो तो सबसे पहले आपको ये जानना होगा कि उसका pattern क्या है, वो क्या-क्या मांगते हैं, क्या-क्या उन्हें चाहिए। तो आप अगर आप ध्यान दो तो यहाँ पर बहुत छोटे में लेकिन बहुत ब्रॉड सेंस में आपको यहाँ दिखाई देगा कि टू फेज एग्जामिनेशन है, मेंस और Advanced, दो फेज हैं। यानी एक आप ऐसे कह सकते हो, एक एल वन और एक एल टू। अगर आप level one that is mains clear करोगे तभी आप Advanced के लिए एलिजिबल होगे। तो जो सब्जेक्ट यहाँ पर आते हैं वो आता है फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, और जो प्रेस्क्राइब सिलेबस होता है that is syllabus from class 11th and syllabus from class 12th। ठीक है, अब हम और आगे इसके स्ट्रक्चर्स को देखते हैं। स्ट्रक्चर ऑफ Main एग्जामिनेशन, अगर आप ध्यान दो तो यहाँ पे साइड में बहुत क्लियर लिखा हुआ है कि टाइम 3 आवर्स, 90 क्वेश्चंस आपसे पूछा जाएगा, और वो भी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। आपको मालूम होगा मल्टीपल चॉइस का मतलब है कि एक क्वेश्चन होगा, उसमें 4 ऑप्शन होंगे और एक, कोई एक सही होगा। यहां पर एक चीज नोट करना, मेंस में कोई एक ही आंसर सही होगा, ठीक है, लेकिन Advanced में चीजें बदल जाती हैं, उसे हम अगले स्लाइड में डिस्कस करेंगे। तो यहां पर टाइम 3 आवर्स, 90 क्वेश्चन एमसीक्यू, सबका इक्वल वेटेज है, ऐसा नहीं है कि कोई ज्यादा होगा कोई कम होगा। यानी कि अगर मैं 1 मार्क ईच मानूं तो 19 इंटू 1 हो जाएगा, ठीक है, इक्वल वेटेज। या 4 मार्क्स ईच मानूं तो 360 मार्क्स का जो एक्चुअल pattern है 360 मार्क्स का।
अगला है, अगर आपने कोई क्वेश्चन माना सॉल्व किया, लेट अस मान लिया कि आपने एक फिजिक्स का ही फिजिक्स का पोर्शन उठाते हैं, बिकॉज आपको पता है मैं फिजिक्स टीचर हूँ इसलिए मैं फिजिक्स को ही उठाता हूँ। तो अगर मैं फिजिक्स का टॉपिक उठाया और let us suppose मैंने वहाँ पर एक क्वेश्चन सही कर दिया, तो what I will get is I will get plus four points. Points here refers to marks, ठीक है। अच्छा, मान लिया एक क्वेश्चन हमने सॉल्व किया और वो गलत हो गया, तो यहाँ से प्रॉब्लम ये है, गलत होने में बहुत बड़ा एक प्रॉब्लम है, वो है माइनस मार्किंग का। यहाँ पर आपका माइनस वन हो जाएगा, माइनस वन मार्क हो जाएगा, याद रखना। यानी कि IIT JEE का जो पेपर है उसमें माइनस मार्किंग है। और जो लास्ट होता है वो होता है कि कोई भी पॉइंट आपका नहीं कटता है, ना ही कुछ ऐड होता है अगर आपने कोई क्वेश्चन अनअटेम्प्ट किया है। तो हम आगे जब भी वीडियो बनाएंगे तो हम इस बात को जरूर रखेंगे कि कब किस सेंस में हमें छोड़ देना चाहिए क्वेश्चन को, या कई बार हमें बेशक लगता हो कि नहीं ये आंसर सही नहीं है, लेकिन उस पर अप्लाई करना चाहिए, हिट एंड ट्रायल मेथड अपनाना चाहिए, या कई बार हमें कुछ जगह लक, लक फैक्टर्स को अपनाना चाहिए। ये उनके लिए है जो हो, जो सिर्फ क्लियर करना चाह रहे हैं, ठीक है। अगर आपकी तैयारी अच्छी है तो लक फैक्टर पे आपको डिपेंडेंट होने की जरूरत नहीं है। अच्छा, ये जो 90 क्वेश्चन अभी मैंने बताया एमसीक्यूज का, इसमें तीन सेक्शन डिवाइडेड है। Physics 30 questions, chemistry again 30 questions and maths 30 questions, यानी टोटल 90 क्वेश्चंस। अब चलते हैं स्ट्रक्चर ऑफ Advanced पे। तो अगर आप ध्यान दो स्ट्रक्चर ऑफ Advanced में देखो ये रेड बटन, रेड जो आपका कलर है मेंस के ऊपर, इसका मतलब अगर आप क्लियर नहीं करते हो मेंस तो Advanced ग्रीन नहीं होगा। <laughs> इसका मतलब आप Advanced में नहीं जा पाओगे। और अगर आपने मेंस क्लियर कर लिया तो 100% you will be eligible to give advance examination. तो स्ट्रक्चर ऑफ Advanced देखते हैं, इसमें दो पेपर है, पेपर 1 और पेपर 2। और यहाँ पर थोड़ा सा आपको ध्यान देना है क्योंकि मैंने इसमें ट्राई किया है जो भी जैसे भी डिवीजन्स आते हैं उस सबको लिख देना। तो पेपर 1 में अगर आप देखो तो each section contain 10 multiple choice question, जिसमें ओनली 1 करेक्ट आंसर, यानी 10 तो क्वेश्चन ऐसे होंगे जिसका सिर्फ एक आंसर सही होगा। Again 5 multiple choice question with 1 और मोर करेक्ट आंसर, यानी 5 तो ऐसे होंगे जिसमें हो सकता है एक या एक से ज्यादा सही हो, यानी either A B, either B C या A comma B both are correct.
नेक्स्ट होता है five question that require the test taker to provide a single digit answer. ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। तो इसके बारे में हम और ज़्यादा डिटेल करेंगे जब हम इसके ठीक इसका जो अगला video, uh, within couple of days आपके पास होगा वो है IITJEE solution 2016, और उसमें हम फिर वही जैसे हमने नीट में एक्सप्लेन किया था फिजिक्स वाला पार्ट कि कैसे सॉल्व करें, बहुत ईजिली हम उसे सॉल्व करेंगे, कोई एक्सपर्ट व्यू नहीं देना है हमें, ठीक है, क्योंकि हमें लर्न करना है, हमें बढ़ना है कि how to tackle with numerical. तो सेम प्रोसेस में IIT का जब पेपर सॉल्व करूंगा तो दिखाता हूं। नेक्स्ट अगर आप देखो पेपर टू, पेपर टू में each section contains eight multiple choice question with one correct answer, eight questions that required responding to a reading passage, यानी पैसेज टाइप क्वेश्चन होगा, जैसे आपने इंग्लिश में पढ़ते हो एक पैसेज दे दिया जाएगा, उसके बेस्ड पे कुछ क्वेश्चंस पूछा जाएगा। And several match list, match matching list का मतलब जैसे मैच the following है, ठीक है, वैसा टाइप का क्वेश्चन इसमें आएगा। तो अगर हम नेक्स्ट पे चले तो चलो हम स्टार्ट करते हैं। तो हमने देखा कि कैसे, आ, ये जो टोटल IITJEE exam है वो डिवाइडेड है। अब हम स्टार्ट करते हैं, ठीक है, क्योंकि हमारा जो टॉपिक है वो है how to crack. तो आज हम बाहर ही बाहर बात करेंगे, एक प्रॉपर pattern की बात करेंगे, एक प्रॉपर time table की बात करेंगे, एक प्रॉपर मोटिवेशन फैक्टर की बात करेंगे, एक प्रॉपर बुक लिस्ट की बात करेंगे, एक प्रॉपर मटेरियल्स की बात करेंगे, ठीक है, और फिर हम आगे बढ़ेंगे। तो ये टॉपिक स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले अगर आप स्लाइड को ध्यान दो, इसमें आपको जब बच्चों पहली बार जब आप इसको देखते हो तो आपके माइंड में क्या क्वेश्चन आता है, ठीक है, I hope आप सोच लिए होंगे। तो देखिए इसमें मैंने एक पॉइंट डाला है, thank you parents, ठीक है। प्रॉब्लम ये होता है जब भी मैं किसी बच्चे से डील करता हूँ, मेनली जो IIT की तैयारी करने जाता है, जब वो एंट्री लेवल पे आता है तो सबसे पहले मैंने देखा वो ऑलरेडी डीमोरलाइज्ड रहता है। क्यों डीमोरलाइज्ड रहता है? क्योंकि इतना ज़्यादा मार्केटिंग है इस समय, इतना ज़्यादा इस समय हर जगह ये दिखाया जाता है कि अगर कोई बच्चा कोचिंग ज्वाइन नहीं करेगा तो वो कभी भी क्लियर नहीं कर सकता है। तो बेटा ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर एक कोचिंग की वजह से एक बच्चा क्लियर करता तो हर कोचिंग में एक बैच में 200-300 से ज़्यादा बच्चे होते हैं, एक बैच की बात कर रहे हैं, ओवरऑल एक एक दो दो लाख बच्चे होते हैं। फिर तो सारे ये जो सीट्स हैं एक एक one one two two lakhs seat हमारे पास कितना होते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा अगर टॉप ब्रांचेस देखें तो six to eight thousand, ten thousand नए आई आई टीज़ खुल गए हैं।
फिर एक कोचिंग के पास एक लाख बच्चे हैं तो फिर बारह हज़ार जा रहे हैं, यानी कि बाकी लोग तो भाई एंट्री नहीं कर सकते। तो बेटा थोड़ा सा दिमाग लगाओ, पहले ही बच्चा डिमोरलाइज रहता है, तो बेटा इस डिमोरलाइज फैक्टर से आप लोग को ऊपर उठना पड़ेगा। और उसके लिए जैसे आपने स्टार्ट किया, मान लिया you you have clear class tenth, कुछ बच्चे एट से भी तैयारी करते हैं, नाइन्थ से भी तैयारी करते हैं, लेकिन वो बेसिक पार्ट होता है। आपकी एक्चुअल स्टार्टिंग होगी तैयारी की आफ्टर टेंथ। जब आप टेंथ का एग्ज़ाम दे दोगे, जैसे कुछ बच्चों का अब एग्ज़ाम होने वाला होगा, तो आफ्टर टेंथ आप एकदम बी प्रिपेयर कि हाँ, कि अब अब हमें नॉन मेडिकल लेना है और नॉन मेडिकल से हमें IIT का टारगेट रखना है। और टारगेट रखते ही लोग कोचिंग खोजने लगते हैं। सबसे पहले इस वीडियो से आप ये देखो, अपने पोटेंशियल को देखो, क्या डिमांड करता है एग्ज़ाम उसको देखो, फिर अगर आप उस पर आगे बढ़ सकते हो तो बढ़ो। तो इसमें देखो बहुत क्लियर मैंने लिखा है, thanking your mom and dad who made you capable to set this target. अगर आप टेंथ तक नहीं पढ़े होते तो शायद आप ये एम नहीं रख पाते कि अब हम IIT की तैयारी करते हैं। तो इसीलिए सबसे पहले आपको अपने मॉम एंड डैड को thank you करना होगा दिल से। और don't crack it for yourself but for the happiness and smile of your parents. बेटा आप ना ये सारी चीज़ों को जो भी लाइफ में, क्योंकि आप अभी बहुत छोटे हो, अगर मैं कहूँ आप अभी से अपने लाइफ के बारे में सोचो, आप अभी से अपना एम फिक्स कर दो, आपको एक बहुत बड़ा एम, तो ऐसा कुछ भी नहीं होता। प्रैक्टिकली देखा जाए तो क्लास टेंथ का बच्चा बहुत ही छोटा होता है, class eleven twelfth just they grown up, थोड़ा सा ग्रो करते हैं, बट अभी भी वो इतने कैपेबल नहीं होते हैं कि अपनी फ्यूचर के बारे में। लेकिन हाँ, वो कोई भी एग्ज़ाम क्रैक करने के लिए आपको एक मोटिवेशन चाहिए, और वो इस एज के बच्चों में गुड कैरियर पाथ मोटिवेशन नहीं होता है, क्योंकि वो अभी इतने छोटे होते हैं कि उन्हें इतना नहीं पता होता है कि what is the good career option. आपने देखा होगा कई बार लोग IIT coaching, IIT clear करने के बाद एमबीए करने चले जाते हैं, IIT क्लियर करने के बाद बहुत सारी चीज़ें, क्यों? दो दे आर टॉपर, इसका मतलब वो मोटिवेटेड, उनका एक एम वो नहीं था कि नहीं मुझे IIT करके यही बनना है, ऐसा नहीं होता है। Actually IIT is a craze, ठीक है। तो आप short term aim, short term goal, तभी आप मोटिवेट हो पाओगे। तो उस मोटिवेशन के लिए सबसे अच्छा है कि इसे अपने लिए क्रैक मत करो, इस एग्ज़ाम को आप एज अ गिफ्ट अपने पेरेंट्स को दो। एक बार आप अपने पेरेंट्स के लिए करके देखो, ठीक है, एक बार वो दिन सोच के देखो, आपको रियली एक ड्राइविंग फोर्स मिलेगा, एक इग्निशन मिलेगा। और जहाँ भी आपको लगेगा कि अब मैं थक रहा हूँ, क्योंकि आपको बहुत सारे न्यूमेरिकल लगाने पड़ेंगे, बहुत सारे कॉन्सेप्ट लगाने, सोचने और पढ़ने पड़ेंगे, तो वहाँ पर एक आपको मोटिवेशन फैक्टर रखना है। और एक चीज़ और देखिए, अब मैंने यहाँ पे लिखा भी हुआ है रेड कलर से, आप देखो, never complain about what your parent could not give you, it was probably all they had. कई बार बच्चों ने कहा कि हम कोचिंग नहीं कर सकते क्योंकि बहुत बड़े-बड़े कोचिंग में जाने से ही होता है, और पता चला हमारे पेरेंट की अर्निंग ही बहुत कम है तो वो कहाँ से अफोर्ड कर पाएंगे। तो बेटा एक चीज़ याद रखना कि कभी भी ना अपने पेरेंट्स को कंप्लेन नहीं करना चाहिए, क्योंकि जितना आप इस लायक बने हो, या आप देखो, आप अगर ये वीडियो देख भी रहे होगे तो ऑब्वियस सी बात है आप कहीं ना कहीं एक जगह स्टैंड किए हो, तो ये आपके पेरेंट्स की वजह से ही है, और उनके पास जितना था उससे कहीं ज़्यादा आपको देते हैं। ठीक है, तो विदाउट डिमोरलाइजिंग हर चीज़ बेस्ट लेके सब अच्छा सोच के आगे बढ़ते हैं। ओके, तो ये देखिए बुक्स, कौन-कौन सी बुक पढ़ना है। अब देखो, मैंने एक बात कही थी पिछले वीडियो में भी, नीट के जब मैं तैयारी कैसे करें और, अ, फिजिक्स के लिए भी, टॉपर्स का एक बहुत सीधा सा फंडा होता है, वो N number of book one time नहीं पढ़ते हैं, वो one book N numbers of time पढ़ते हैं। याद रखना, एक बुक है, आप भी चेक करके देखो, लेट सपोज आप दो घंटे के लिए फिजिक्स पढ़ने गए, आप जैसे ही पढ़े और आपने अपने बगल में बीसियों बुक रख रखी है, बीसियों सॉफ्टवेयर्स रख रखे हैं, पता नहीं क्या क्या आपने वहाँ खोल रखा है। तो जैसे ही आप एक टॉपिक पे पढ़ोगे आपका मन करेगा चलो मैं डिस्कवर करता हूँ कि उस बुक में क्या लिखा, उस बुक में क्या लिखा, और इस तरीके से दो घंटे में आप ज़्यादा से ज़्यादा एक दो टॉपिक पढ़ोगे और वो भी यूजलेस होगा। तो इसीलिए एक समय में एक ही बुक्स लेके चलना चाहिए। ऑलवेज रिमेंबर, सॉल्व या read N numbers of, uh, one number, one book N numbers of time. ठीक है, अब जैसे फिजिक्स में आपने देखा होगा, अ, पहले ही लाइन मैंने लिख रखा है, आप फिजिक्स ही नहीं, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ तीनों में आप देखो लिखा हुआ है कि बुक्स में in addition with NCERT, in addition का मतलब एनसीईआरटी तो करना ही करना है, हंड्रेड परसेंट करना है। बोर्ड अगर आप क्लियर करना चाह रहे हो एनसीईआरटी करो, IIT क्लियर करना चाह रहे हो एनसीईआरटी करो, नीट क्लियर करना चाह रहे हो एनसीईआरटी करो। अगर आपके कोई भैया आईएएस की तैयारी कर रहे हैं तो आप उनसे भी पूछ लेना, उन्हें भी एनसीईआरटी करने को बोला जाता है। ठीक है, तो इन एडिशन विथ एनसीईआरटी, एक बार जब आप एनसीईआरटी लेके बैठोगे, उसे एक बार टारगेट को क्लियर करोगे, उसके बाद साइड में एक ही बुक रखो, बहुत ज़्यादा नहीं, और वो है एस सी वर्मा। एक एस सी वर्मा और एक एनसीईआरटी, दोनों पार्ट। ठीक है, केमिस्ट्री में एनसीईआरटी तो है ही है, और एक और बुक रखना आपको ओपी टंडन।
मैथ्स में एनसीईआरटी के साथ यहाँ पर आप दो बुक ले सकते हो, जैसे एक आर एस अग्रवाल, दो क्यों लिए यहाँ पर ये भी मैं बता दूं, क्योंकि मैथ्स में बेटा मेनली आपको बहुत ज़्यादा numericals, I mean not numerical, यहाँ न्यूमेरिकल फिजिक्स के लिए बोला जाता है, मैथ्स में प्रॉब्लम्स होती है, तो जितना ज़्यादा प्रॉब्लम को सॉल्व करोगे उतना ज़्यादा आपका प्रैक्टिस बढ़ेगा, ठीक है, उतना ज़्यादा आपका आइडिया बढ़ेगा how to solve any problems. इसीलिए आप यहाँ ये तीन बुक प्रिफर कर सकते हो। अच्छा, स्टार्टिंग करने से पहले सबसे पहले देखो, सबसे पहले ये बीच की लाइन छोड़ के एकदम नीचे मैं आता हूँ, लिखा हुआ है clearly basic is must to start with, if you have no command in basic then for sure you are not going to crack IITJEE. Basic अगर आपका तैयार नहीं है, आप कभी भी IIT की तैयारी करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वो क्लियर नहीं होने वाला है। बेसिक का मतलब क्या? बेसिक का मतलब नाइन टेंथ की एनसीईआरटी बुक आपको अच्छे से आनी चाहिए, फिजिक्स की एस सी वर्मा आती है नाइन्थ AND टेंथ की, वो आपको आनी चाहिए, मैथ्स की आर डी शर्मा आपको लगाना पड़ेगा, और केमिस्ट्री की एनसीईआरटी आपको अच्छे से आनी चाहिए, ठीक है। तभी आप आगे जब बढ़ोगे, क्योंकि जो नाइन्थ में आप पढ़े हो वही आपको देखना एलेवेंथ में मिलेगा, लेकिन बड़े लेवल में मिलेगा। जो आप टेंथ में पढ़ोगे चैप्टर्स, वही आपको देखना वो ट्वेल्थ लेवल में मिलेगा और बड़े लेवल में मिलेगा। तो अगर आपको जब एलेवेंथ लेवल में वो सेम टॉपिक नाइन्थ वाला आएगा, तो वहाँ एलेवेंथ का जो बुक है या एलेवेंथ का जो टीचर है वो एक्सपेक्ट करके रखेगा कि इस बच्चे को नाइन्थ आती है। तो जनरली हम सीरियस नहीं होते हैं नाइन्थ में, और सीसी pattern की वजह से टेंथ में भी कुछ बच्चे सीरियस नहीं लेते हैं उस चीज़ों को। तो बेटा अगर आप तैयारी कर रहे हो, मैं फिर कह रहा हूँ मार्क्स से मतलब नहीं होता, बट फेथफुलनेस अपना रखो, अपने आप से क्लियर रहो, ठीक है। तो बेसिक पढ़ना शुरू करो। एग्ज़ाम के बाद दिसंबर के जब आपका ये टेंथ का एग्ज़ाम होता है तो आपने देखा होगा काफ़ी लंबा ड्यूरेशन रहता है। उस ड्यूरेशन में आप बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट मत करो, ठीक है। आप उस ड्यूरेशन में नाइन्थ और टेंथ का क्विक रिवीजन कर लिया करो, ठीक है। फिर आप स्टार्ट करते हैं। तो नेक्स्ट पे चलते हैं। In addition to book, online resources and material. और मैंने चूंकि हमारे इस चैनल का मोटिव ही है, मेरा एक क्लियर मोटिव है कि इस चैनल के थ्रू मैं अपने बच्चों को हर वो सुविधा देना चाहता हूँ, हर वो गाइडेंस देना चाहता हूँ, चाहे मुझे कितनी भी मेहनत करना पड़े, जो एक अच्छे कोचिंग सेंटर्स में मिलती है, ठीक है, और वो भी नो चार्ज, वो भी फ्री। तो इसके लिए वो आपको बुक लिस्ट दे दिया। इसके बाद आपको ऑनलाइन रिसोर्सेज और मटेरियल अगर आपको लेना है तो आप सीधे सबसे पहले तो आप conceptual physics India channel, I mean आपको टाइप कर दो Conceptual Physics India, आपको ये चैनल आ जाएगा यूट्यूब पे, और उसे सब्सक्राइब कर दो। दूसरा, ऐप है, अगर आप एंड्रॉयड यूज़र हो, download app, type Conceptual Physics and at Google Play Store, जो मैं आखिरी में वीडियो दिखा दूंगा। और अगर आप एप्पल यूज़र हो तो आपको सेम स्टेप वहाँ भी करना है, ठीक है। कोई चार्जेस नहीं है। उसके अंदर क्या-क्या है वो मैंने बार-बार वीडियोस में बताया है, एंड में भी बताऊंगा। और क्लियर जब ऊपर लिखा है कि ऑनलाइन रिसोर्सेज एंड मटेरियल, फिर से if you want to trust, if you want to crack without any expensive coaching, तो आपको ट्रस्ट तो करना पड़ेगा। तो ये जो आपको बुक लिस्ट दिखाई गई है, इस बुक लिस्ट के अलावा आपको ऑनलाइन रिसोर्सेज भी मिलते रहेंगे। नेक्स्ट की अगर हम बात करें, जो सबसे ज़्यादा बच्चे क्वेश्चन पूछते हैं या पजल होते हैं, वो है कि how to make time table, हम टाइम टेबल कैसे बनाएं। तो आप देखो यहाँ पर, देखो एक चीज़ और, सब अब जैसे ये मेरा बनाया टाइम टेबल है, हो सकता है सबके लिए अप्लाई ना हो, लेकिन यस, क्योंकि यहाँ पर एज अ गाइडेंस मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ, तो आप इसके हिंट लेके, यानी इससे कुछ आप अपना आइडिया बना के अपना टाइम टेबल बना सकते हो। कुछ बच्चे होते हैं जो बहुत जोश में टाइम टेबल बनाने बैठे हैं और इतना ज़्यादा और, अ, ज़्यादा बड़ा-बड़ा वो दे देते हैं टाइम टेबल में। जैसे मैंने एक बच्चे का टाइम टेबल देखा, ही वॉज सो एक्साइटेड कि मैं अब IIT की तैयारी करने जा रहा हूँ, दो साल पहले की बात है। मैं टाइम टेबल, मैंने उससे बोला आप टाइम टेबल बनाओ, तो आपको पता वो टाइम टेबल उसका देख के मैं खुद सोचा कि शायद आइंस्टीन भी इतना नहीं पढ़ेगा। उसका टाइम टेबल था टू थर्टी पे घर से आया, आई मीन स्कूल से आया, थ्री ओ क्लॉक से nine o'clock physics, nine fifteen से one o'clock chemistry and one fifteen से थ्री थर्टी मैथ्स। अब बताओ हो सकता है ये, क्या पॉसिबल है? ये प्रैक्टिकली पॉसिबल है? और संडे का टाइम टेबल क्या था उसका, सुबह छः बजे से शाम को छः बजे, एक घंटे का ब्रेक, फिर आठ बजे से लेके सुबह के चार बजे, जो पॉसिबल नहीं है। तो प्लीज़ आप बहुत केयर से ये आपके पास देखो, ऐसे आपको वीक टाइम टेबल बनाना है। वीक टाइम टेबल में आपको संडे रेस्ट, आर मीन्स यहाँ रेस्ट है, Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday, again Saturday और जो संडे है, सैटरडे संडे तो आपको मैं रेस्ट दे रहा हूँ, क्यों दिया हूँ ये भी मैं अभी बताऊंगा। सैटरडे को आप क्यों कैसे पढ़ो, देखो आप इधर अगर साइड में देखो तो per day target two hour physics, ये फाइव डेज के लिए, टू आवर केमिस्ट्री ये भी फाइव डेज के लिए, टू आवर मैथ्स ये भी फाइव डेज के लिए है। और सैटरडे को आपको सिर्फ नोट मेकिंग करना है। नोट मेकिंग का मतलब है पिछले पाँच दिनों में आप जितना भी पढ़े हो उसको रिवाइज करो, उसे लिख कर देखो, क्योंकि ज़्यादा पढ़ना इंपॉर्टेंट नहीं है, मेन आपको कितना याद हो रहा है, ठीक है, आप कितना रिटेन कर रहा है आपको माइंड। तो इसीलिए ये गलती कभी नहीं करना। सैटरडे को आपको क्या करना है, फाइव डेज। अच्छा मान लिया आपको लगता हो कि मैं दो घंटे की जगह वन एंड हाफ, वो प्रैक्टिस से आ जाएगा, सेल्फ कंट्रोल से आ जाएगा, वन एंड हाफ ही आज दिया सर, कोई बात नहीं।
आप नोट मेकिंग जब आप करोगे तो उस वाले पोर्शन को जिस वाले दिन, क्योंकि आप पोर्शन भी अलॉट करोगे, उस वाले पोर्शन को आप उस दिन पढ़ लेना, ठीक है। उसके बाद देखो संडे का टाइम टेबल क्लियर लिखा है। रेस्ट, रेस्ट का मतलब ये नहीं है कि अब आपको सो जाना पूरे दिन, नहीं। रेस्ट का मतलब है मतलब अब आपका कोई टारगेट नहीं है। अगर आपने सारी चीज़ें टाइमली की है तो आपके पास कोई टारगेट नहीं है, तो आप एक काम कर सकते हो, आप एडिशनल क्वेश्चंस ले सकते हो, आप नेट से कोई कोई पिछले साल का पेपर उठा लो, डाउनलोड करो। आई I mean mean, वो होना सब्जेक्ट रिलेटेड ही है। जैसे आपने पाँच दिन में मानना एक चैप्टर ख़त्म किया, बीस टॉपिक या दस टॉपिक ख़त्म किया, उसके बेस्ड आप न्यूमेरिकल संडे को लगा लो, ठीक है। ये आपका एक तरीके से एक्टिविटी भी हो जाएगा, आपका रिक्रिएशन भी हो जाएगा माइंड का। और अगर आपका पीछे कुछ कंप्लीट नहीं है टारगेट, तो फिर तो बताने की ज़रूरत ही नहीं है कि आपको क्या करना होगा। देखिए लिखा है रेस्ट इफ कंप्लीटेड और complete, that's all. Next slide पे चलते हैं। क्लियरली देखिए यहाँ पर डिवीजन ऑफ टाइम, कैसे डिवाइड करें टाइम को, थियरी वर्सेस न्यूमेरिकल। कुछ बच्चे सिर्फ न्यूमेरिकल ही लगाते हैं, कुछ बच्चे सिर्फ थियरी ही पढ़ते हैं। तो बेटा फिजिक्स के अंदर आपको सिक्सटी परसेंट टाइम numericals को देना होगा और फोर्टी परसेंट टाइम थियरी को देना होगा। केमिस्ट्री में एटी परसेंट आपको टाइम थियरी प्लस कॉन्सेप्ट पे देना होगा और ट्वेंटी परसेंट numericals पे देना होगा। सॉरी, यहाँ थियरी की गलत स्पेलिंग थोड़ी सी रॉन्ग हो गई केमिस्ट्री में। मैथ्स ट्वेंटी परसेंट टाइम आपको फॉर्मूला पे देना होगा और एट्टी परसेंट आपको प्रॉब्लम सॉल्विंग पे देना, देना होगा, ठीक है। नेक्स्ट, एक सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम आती है, बच्चे कहते हैं कि सर जब मैं तैयारी कर रहे हैं तो थोड़ा सा हम स्कूल और PREPARATION के बीच बैलेंस नहीं कर पाते हैं। तो बेटा always remember balance school and IIT JEE preparation, ये मस्ट है। अगर आप सिर्फ IIT की तैयारी करने के लिए पता चला स्कूल जाना छोड़ दिए, आप स्कूल में एबसेंट हो रहे हो, लीव ले रहे हो, ये बिल्कुल भी गलत बात है, ठीक है। क्योंकि ये जो आप IIT निकालना, ये आपका अपना डिसीज़न है, ये थोपा नहीं गया, ठीक है, ये आपका अपना डिसीज़न है। तो अगर मुझे, जैसे अभी मेरे माइंड में है, I am a full time teacher right now, मैं पूरा दिन स्कूल में पढ़ाता हूँ, फिर भी मैं आके यहाँ पे बना रहा हूँ। क्यों? क्योंकि मैंने एक माइंड बना लिया कि अपने बच्चों को एक ऑनलाइन पोर्टल में उन्हें क्वालिटी प्रोडक्ट देना है, ठीक है। अब मैं कह दूँ नहीं जी, मैं एक घंटे, मैं इस, आज चूँकि ज़्यादा वर्डन था तो इसलिए मैं आज वीडियो नहीं बना पाऊंगा, तो ऐसे नहीं होता है। सिमिलरली स्कूल का काम स्कूल के साथ करना है और PREPARATION का काम प्रिपरेशन। जिस दिन आपको ऐसा लगने लगेगा कि हम दोनों को कोप अप नहीं करने पा रहे हैं, इसका मतलब वहाँ पॉज करो, दोबारा अपने आप से पूछो कि क्या IIT की तैयारी करना आपका डिसीज़न सही है या नहीं है, या ये आपका डिसीज़न है या सिंपली किसी के कहने की वजह से आप ये डिसीज़न लिए हो, ठीक है।
क्योंकि स्कूल में देखिए आपको बेसिक लर्निंग मिलेगी, फोकस ऑन थियरी पार्ट मिलेगा, पीरियोडिक टेस्ट होता है, S A, F A one, F A two, different types of test होते हैं, टेस्ट होते हैं जो आपको कहीं ना कहीं बेनिफिट करेंगे। मेकिंग क्लास वर्क कॉपी, आप कॉपी जब आप बनाओगे तो कहीं ना कहीं वो राइटिंग वर्क आपका एडिशन जाएगा, ठीक है। और होमवर्क जब आपको मिलता है तो उसी बहाने आप कोई ना कोई टॉपिक उठाओगे, कोई ना कोई टॉपिक आप पढ़ोगे। JEE PREPARATION में क्या फ़ायदा होता है, आप एडवांस लर्निंग, तो बेटा एडवांस लर्निंग आप तभी कर पाओगे जब आपका बेसिक लर्निंग स्कूल वाला क्लियर हो। फोकस ऑन न्यूमेरिकल आप तभी कर पाओगे जब फोकस ऑन थियरी पार्ट हो। सेल्फ असेसमेंट तभी आप कर पाओगे जब आपका कोई टेस्ट लेके बोल दे बेटा आपकी तैयारी तो जीरो है, तभी तो आप घर जाके दोबारा टेस्ट दोगे। अगर कोई टीचर बताने वाला ही नहीं है कि आपकी तैयारी क्या है, फिर आप सेल्फ कॉन्फिडेंस में घूमते रहोगे। वहाँ पर देखो क्लास वर्क कॉपी, यहाँ पे आपको सॉल्विंग लॉट ऑफ numericals है, या और न्यूमेरिकल जब लॉट लिख दिया इसका मतलब रफ में, रफ में चाहे राइटिंग बन रही है नहीं बन रही, चाहे एक लाइन ऊपर से नीचे आ रहा है या नीचे से ऊपर आ रहा है। वहाँ होमवर्क क्या है, वहाँ आप जब होमवर्क करोगे तो कहीं ना कहीं आपको उसी के बाद तो पता चलेगा कि कैसे। कोई एक टीचर जब होमवर्क देता है तो उसके अंदर एक मोटिव रहता है, कुछ वो सिखाना चाहता है आपको, उस, उसी को जब आप उस ट्रिक को समझोगे तभी आप लर्निंग एंड अप्लाइंग shortcut सीख पाओगे, ठीक है। तो ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट स्लाइड पे करते हैं ट्रैक योर प्रोग्रेस। देखिए आंख बंद करके आप भागते रहो और आगे पीछे भी नहीं देखो, ये भी नहीं देखो कितना भागा है, कितना बचा है, कितना टारगेट है, ये भी बहुत गलत है। अपना प्रोग्रेस ट्रैक करो। अगर आप सही जा रहे हो, आपने एक टारगेट बना दिया जी मुझे मैकेनिक करना है, एक महीने में करना है, अगर आपने उसे कंप्लीट कर दिया तो रिवॉर्ड भी दो, अपने लिए रिवॉर्ड भी करो, अपने को अप्रिसिएट भी करो, ठीक है। और अगर आपने कंप्लीट नहीं किया तो पनिश करो। पनिश कैसे करना है, तो अपनी राइटिंग टाइम को इंक्रीज करा दो, जिससे जब IIT का ज-, जी का जो बच्चा तैयारी का है वो लिखना नहीं चाह रहा है, तो अगर आपने कोई टारगेट कंप्लीट नहीं कर पाया तो एक काम करो, इससे बड़ा पनिशमेंट नहीं है, इंक्रीजिंग टाइम बढ़ा दो, सॉरी राइटिंग का जो टाइम है ना वो बढ़ा दो। कोई भी टॉपिक आप इमेजिन करो, आप अपने आप को पनिश करो कि ये टॉपिक के बाद मैं न्यूमेरिकल नहीं लगाऊँ, ये टॉपिक पहले 3 बार लिखूंगा या लिखूंगी, फिर न्यूमेरिकल पोर्शन पे जाएंगे। आप देखो अपने आप अगली बार आप वो गलती रिपीट नहीं करोगे और इस पनिशमेंट से भी आप बहुत कुछ सीखोगे। अब लोग पूछते हैं कि टॉपर्स का, तो देखो ऐसा नहीं है कि कोई बचपन से ही या पहले से पता हो टॉपर है, नहीं। कई बार बहुत अच्छे बच्चे, बहुत ब्रिलियंट बच्चे किसी प्रॉब्लम की वजह से, किसी पर्सनल प्रॉब्लम की वजह से क्लियर नहीं कर पाते हैं, और कुछ हो सकता है देखो लक कहीं ना कहीं 1% तो काउंट होता है, वो क्लियर कर जाते हैं। तो टॉपर्स की देखो एक ही बात होती है, मैंने इतना पढ़ा, ऐसे पढ़ा, तो देखो वो सबके लिए सबका अपना तरीका होता है लाइफ जीने का, सबका अपना। कुछ बच्चे होते हैं, मैंने ऐसे भी बच्चे देखे हैं और उनके टेस्टमोनियल्स अगली बार अपलोड करूंगा, जो आज भी फ़ोन करके thank you कर रहे हैं कि सर आपने बहुत अच्छा काम किया। ये आप नीचे देखो सब्सक्राइबर में भी हैं वो। तो क्लियर वो यही कहते हैं कि सर हम तो दो घंटे पढ़े, तीन घंटे पढ़े, हम तो बहुत ज़्यादा नहीं पढ़े, लेकिन हमने निकाला, ठीक है। लेकिन जब वो किसी से बात करना जब हम शुरू करते हैं तो ये बोलना पड़ता है, ठीक है, कि हमने पूरी ज़िंदगी लगा दी, हम जब नाइन्थ में थे तभी से जानते, तो ऐसा कुछ नहीं होता बच्चों। तो इसीलिए मैंने वो बातें हटा दी टॉपर से में। जो मैंने मोर मेन लिया है ना उन बच्चों से, वो ये है कि मोटिवेशन। वो बच्चे चाहे एक घंटे भी पढ़ें बट वो डेली पढ़ने वाले बच्चे थे, उनके माइंड में एक एम था, ठीक है। वो खेलते भी थे फिर भी एक माइंड में एक एम रहता था, एंजॉय भी करते थे, एक एम रहता था, और उस एम के लिए वो लगातार चलते चलते, आपने देखा होगा रैबिट और कछुए की कहानी बहुत बोलते हैं, सेम कहानी होती है। और जब आपको कोई लंबा डिस्टेंस जर्नी ट्रेवल करना होता है तो आपको मोटिवेशन होना पड़ेगा, सेल्फ मोटिवेटेड रहना पड़ेगा, ठीक है। अगर आप सेल्फ मोटिवेटेड रहोगे तो आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। जैसे मान लिया मुझे किसी शादी में जाना है, मुझे दिल्ली से मद्रास जाना है शादी में, अब वो मेरा दोस्त है, मेरा बहुत अच्छा दोस्त है, जब उसके शादी में जाऊंगा तो मैं पूरे रास्ते, तीन दिन की जर्नी है, तीन दिन की जर्नी में मैं कभी भी ये नहीं सोचूंगा कि क्या है, खूब मतलब अगर कितना भी प्रॉब्लम आएगा मैं उसे अवॉइड करूंगा, क्योंकि मुझे इस बात की खुशी रहेगी कि मुझे शादी में जाना है। वही कि कोई मुझे ज़बरदस्ती भेजता तो मैं दस बहाने करूंगा कि मैं नहीं ये सीट नहीं मिला, नहीं तीन दिन कैसे कोई बंदा जा सकता है, ये कोई ज़रूरत थोड़ी ना इतना दूर जाने का। तो सेम बेटा ट्रैक इस एग्जामिनेशन का भी है। एक साल का लंबा ट्रैक है, दो साल का लंबा ट्रैक, अगर आप टेंथ से हो तो दो साल का ट्रैक है, ट्वेल्थ में हो या पास आउट बैच हो तो वन ईयर का आपका ये ट्रैक होता है। तो ये ट्रैक में लगातार चलना ही बहुत मुश्किल है। इसके लिए जो टॉपर सेज जो भी कहते हैं वो बातें ना करके हम मेन उठाते हैं motivation. Motivation is the key to crack this examination. As it is two year one year long preparation, you have to deal with lot of topic, lot of numerical, but trust on yourself, trust me. अभी जो मैंने पहले स्लाइड में बोला कि when you will see your roll number in the selected list, you and your family members, your teachers, अपने ऊपर से ट्रस्ट नहीं खोना चाहिए। नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। देखिए इसे आप पॉज कर सकते हो, इसमें मैंने सारे डिटेल दिए हैं कि आप कहाँ से वो रिसोर्सेज पा सकते हो। और एक चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार मैं आपसे बोल रहा हूँ, सब्सक्राइब दी चैनल। इसलिए नहीं आपसे बोल रहा हूँ कि सब्सक्राइब करने से कोई बहुत फ़ायदा हो जाता है, ऐसा नहीं है। एक्चुअली जब आप सब्सक्राइब कर दोगे, क्योंकि आपको पता है बहुत सारे वीडियोज़ हैं यूट्यूब में, बहुत सारी चीज़ें हैं। जैसे ही आप अपने मोबाइल से या यूट्यूब खोलते हो तो आप देखोगे जो आपने पिछली बार वॉच किया था, हो सकता है आप कोई मूवी वॉच किए होगे तो उसी की वीडियोस आएंगी आपके सामने सर्च इंजन में, ठीक है। या कई सारी वीडियोस आती हैं और जिसे एजुकेशन से कोई लेना देना नहीं है। क्लियर हो रहा है? जैसे कोई बच्चा ऐसे डांस कर रहा है, ठीक है, वो डांस कर रहा है, उसका अपना टैलेंट है, लेकिन आ, आप समझ गए होगे मैं जो कह रहा हूँ। तो अगर आप सब्सक्राइब करते हो तो आपने देखा होगा कि लगातार मैं पर डे ऑन, लेकिन मैं पहले ही प्रॉमिस कर दिया हूँ कि कपल ऑफ डेज में मैं एक वीडियो डालूंगा, बट मैं ट्राई कर रहा हूँ कि पर डे। आपने देखा होगा फाइव डे पहले से, से शुरू है और ये मेरा चौथा वीडियो, फोर्थ वीडियो है। तो अराउंड सेम टारगेट है मेरा, कपल ऑफ डेज में वन वीडियो आपके पास आएगा। तो उस वीडियो को आपके पास उसका नोटिफिकेशन कहाँ से आएगा? तो नोटिफिकेशन आपको तभी आएगा जब आप सब्सक्राइब करोगे। नीचे आप देखो, इस वीडियो के नीचे एक छोटा सा आइकॉन बनेगा सब्सक्राइब, वहाँ पे आप सब्सक्राइब कर दो, दैट्स ऑल। फिर आपका टेंशन खत्म है, वो आपको नोटिफिकेशन आते रहे। जैसे ही वीडियो आया आप पे, जैसे ही यूट्यूब खोलोगे पहला ही पेज पे नोटिफिकेशन आएगा कि your teacher has send this one, या जो भी है कि दिस वीडियो आर एडेड, ठीक है। तो support of, support our initiative, भाई हम इतना मेहनत कर रहे हैं अपने बच्चों के लिए, सो बच्चे प्लीज़ इन, आ, इस चैनल को और बढ़ाओ और बच्चों को जोड़ो, ठीक है। क्योंकि जितने ज़्यादा ऑडियंस रहेगी, जितने ज़्यादा बच्चे होंगे, उतना ज़्यादा हमारा एक्सपीरियंस बढ़ेगा, उतना ज़्यादा बातें शेयर होंगी और उतना ज़्यादा कहीं ना कहीं हमें, आ, आगे की तैयारी में भी फ़ायदा रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे don't forget to subscribe my channel. और ये जो कमेंट लाइन है जो मैं हमेशा ऐड करता हूँ, join hands with me to give best material and support to student who are unable to go to expensive tuition classes and coaching. Okay, so this is Ravish Kumar Mishra, meet with you with new lecture, ठीक है। तो जो हमारा नेक्स्ट लेक्चर है उसका मैं एक प्रीव्यू दे देता हूँ। We are going to solve IITJEE solutions, I mean we are going to discuss IITJEE solution physics portion, ठीक है। Bye bye.